Hello friends, Easy to cook के किचन में हम बनाने वाले हैं एक ऐसी इंस्टेंट लंच रेसिपी जिसको आप केवल 5 मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं। खाने में ये बहुत टेस्टी लगती है और इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि इसको हम लेस ऑयल में बनाकर तैयार करेंगे, इसीलिए ये पूरी तरीके से हेल्दी भी है, न्यूट्रिशियस भी है और टेस्टी भी है। तो चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। कढ़ाई में हम सबसे पहले डालेंगे सरसों का तेल। ये वाली जो सब्जी हम बना रहे हैं ये सरसों के तेल में बहुत अच्छी बनती है, लेकिन अगर आप चाहें तो इसको वेजिटेबल ऑयल में भी बना सकते हैं। गैस की फ्लेम को हम फुल रखेंगे और ऑयल को हम हल्का गर्म करेंगे। ऑयल के हल्का गर्म होने के बाद हम डालेंगे इसमें 1 टीस्पून राई और इसको स्प्लेटर होने देंगे। राई हमारे यहाँ पर अच्छे से फूटने लगी है। गैस की फ्लेम को अब हम बिल्कुल स्लो कर देंगे और स्लो फ्लेम पर हम सबसे पहले इसके अंदर डालेंगे 3 से 4 हरी मिर्ची, 1 इंच अदरक का पीस है जिसको हमने फाइन चॉप कर लिया है, और साथ ही 10 से 12 करी पत्ते। हमने इसको 1 से 2 बार अच्छे से मिक्स कर लिया है। गैस की फ्लेम को अब हम फुल कर लेंगे और साथ ही हम इसमें 2 मीडियम साइज प्याज डाल देंगे और प्याज डालने के बाद हम इसको हल्का ब्राउन करेंगे। हम आज जो सब्जी बना रहे हैं इस सब्जी के अंदर हमने जो अदरक, हरी मिर्ची और करी पत्ता डाला है, इन तीनों का ही जो फ्लेवर है, टेस्ट है, वो इस सब्जी के अंदर बहुत अच्छा आता है। तो इसीलिए आप इसको बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, तीनों को ऐड कीजिएगा। तो ये देखिए प्याज जो है वो हल्के हल्के ब्राउन हो गए हैं। गैस की फ्लेम को हम दोबारा से स्लो कर देंगे और मसाले ऐड करेंगे। हाफ टी स्पून हम डालेंगे हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून धनिया पाउडर, <clears throat> half teaspoon से थोड़ी सी कम लाल मिर्च पाउडर, 1 टीस्पून के लगभग नमक डाल दिया है। इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे और आपने देखा हमने यहाँ पर केवल बेसिक मसाले डाले हैं और मसाले आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। मसालों को आप अच्छे से भून लीजिएगा। गैस की फ्लेम को अब हम फुल कर लेंगे और थोड़ा सा, बिल्कुल थोड़ा सा हम इसके अंदर पानी ऐड करेंगे। लगभग 1 सर्विंग स्पून पानी हमने ऐड किया था और इसको चला लिया है। और बिल्कुल लास्ट में हम इसके अंदर डालेंगे ये 1 टीस्पून है चीनी, पिसी हुई चीनी है, आप साबुत चीनी भी डाल सकते हैं। चीनी का बहुत अच्छा इसमें टेस्ट आता है। मिक्स कर लेंगे।
मसाला हमारा यहाँ पर बिल्कुल अच्छी तरीके से भुन गया है, खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। गैस को हम बंद कर देंगे, लेकिन वीडियो को छोड़ के मत जाइएगा, वीडियो कंप्लीट नहीं हुई है। इसको हम केवल 2 मिनट के लिए थोड़ा ठंडा कर लेंगे, फिर आगे का प्रोसेस करेंगे। 2 मिनट हो गए हैं और मसाला थोड़ा सा ठंडा हो गया है। तो अब हम इसके अंदर फाइनल इंग्रेडिएंट डालेंगे। ये है हमारी 150 ग्राम घर की जमी हुई फ्रेश दही। इसको हम ऐसे ही इसमें ऐड कर देंगे, इसको बीट नहीं करना है। और दही डालने के बाद आप इसको अच्छे से मिक्स कीजिए, ऐसे ही मिक्स करना है, गैस ऑन नहीं करनी है। ये सब्जी ऐसे ही तैयार होती है। तो ये देखिए हमारी 5 मिनट में बनने वाली ये दही की टेस्टी सब्जी बनकर तैयार हो गई है। और थोड़ा सा हम हरा धनिया भी डाल देंगे। हरा धनिया डालने के बाद हमने इसको एक बार और मिक्स कर लिया है और हमारी ये सब्जी अब सर्व करने के लिए तैयार हो गई है। आपने देखा इस सब्जी को बनाने में केवल 5 मिनट लगते हैं और खाने में ये बहुत टेस्टी लगती है। घर के ऐसे इंग्रेडिएंट्स से बनकर तैयार हुई है जो हमेशा हमारे घर पर रहते हैं। आप इसको स्टीम राइस के साथ, चपाती के साथ, यहाँ तक कि पराठे के साथ भी अगर आप इसको सर्व करते हैं तो खाने में बहुत टेस्टी लगेगी। तो आपने देखा फ्रेंड्स, इसको बनाना बहुत आसान है और आप इसको लंच हो, डिनर हो, कभी भी आपका मन करे कुछ जल्दी जल्दी से बनाने का और खाने का, तो आप इसको प्लान कर सकते हैं। बनाना बहुत आसान है। और आपको ये सब्जी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा फ्रेंड्स और फैमिली के साथ, और साथ ही Eazy2Cook channel को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना भी मत भूलिएगा। Thanks for watching.